हेलो फ्रेंड्स, हम सभी चाहते हैं कि हमारा जो वेल्थ क्रिएशन हो retirement की उम्र तक बहुत ही अच्छा हो, और हम जितनी जल्दी की सबको ये भी पता है कि जितनी जल्दी हम इन्वेस्टमेंट करेंगे वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा। बट होता क्या है, अगर हम investment early एज में स्टार्ट करते हैं तो उसके क्या फ़ायदे, और अगर लास्ट टिल तक करते हैं तो क्या फ़ायदे। अगर हम 20 साल की उम्र में अगर इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हमें बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट होगा। हम अग्रेसिव होके इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, हम एक इमरजेंसी बिल्ड कर सकते हैं, और हम इस जब 20 की उम्र में होंगे तो हमें डेट जो होता है उसको अवॉइड करना चाहिए। अगर हम 30 की उम्र में हैं तो हमें जो मेंटेनेंस है अग्रेसिवनेस उसमें असेट अलोकेशन को साथ में शामिल करना चाहिए। अच्छा, अगर हम कोई कंपनी में स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो हम स्टॉक भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। अच्छा, साथ में हम अपने बच्चों के लिए जो प्रिपेयरिंग के लिए हम जो सेविंग करते हैं वो भी हम कर सकते हैं, क्योंकि ये एज में जब हम शादी हो चुकी होती है, बच्चों की उम्र 2, 4, 5 साल हो चुकी होती है, तो हमें उस अर्निंग को सही जगह पे लगाए ताकि आने वाले समय में जो भी हमारी रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो सके। अच्छा, जो हमारी अर्निंग है हम उसको प्रोटेक्ट करें। प्रोटेक्ट करने के दो टाइप होते हैं, एक तो आप अर्निंग को प्रोटेक्ट करें और साथ ही जैसे कि आप स्टॉक मार्केट में डायरेक्ट ना जाएं, क्योंकि आप mutual fund के थ्रू जाएंगे तो रिस्क कम होगी, क्योंकि एक mutual fund में मोर देन 50 कंपनीज भी हो सकती हैं और सभी कंपनियों का जो उतार चढ़ाव एक साथ ना होता, जिस उतार चढ़ाव को हम मॉडरेट कहते हैं वो संतुलित होता है, और संतुलित होने से हमारे फंड का परफॉर्मेंस अच्छा आता है। कभी कभी तो ऐसा भी देखा जाता है कि हम पर्टिकुलर किसी एक स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं, वो 10 से 12% रिटर्न भी नहीं दे पाता है और वो मार्केट के उतार चढ़ाव में गिर जाता है। बट एक स्टॉक, ये अगर हम एक mutual fund की बात करें तो वो ज़्यादा अच्छे से हमें प्रभावशाली फ़ायदे दे सकता है। तो दोस्तों ये था एक हमारा जो हम बात करते हैं। दूसरी बात यह है कि अगर हम इंश्योरेंस को हमको लेना ज़रूरी है 30 की उम्र में, क्योंकि इंश्योरेंस एक ऐसी है परिभाषा हो गई है कि जैसे कि अगर हम बात करें कि बीमारी हुआ तो इंश्योरेंस, आजकल कैंसर जैसी बीमारियां बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुकी है, साथ ही अन्य प्रकार की बीमारियां दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है जिसमें लाखों रुपए खर्च होने लगे हैं आजकल। अगर हम ये इन्वेस्टमेंट नहीं लेंगे तो क्या होगा? तो हमें ये इन्वेस्टमेंट लेना होंगे और हमें इन्वेस्टमेंट को सही तरीके से अगर हमें ये प्रेजेंट करना है, हमारे पैसे को बचाना है, तो हमें इन्वेस्टमेंट करना ही होगा। Then हमें क्या करना होगा नेक्स्ट, अगर हम 40 की उम्र में आ चुके हैं तो हमें मैक्सिमम सेविंग जो हमारी होती है उसको कैसे यूज़ कर सकेंगे, हम सेव इंडिपेंडेंटली कैसे कर पाएंगे और मेंटेन the right maximum. हम जो हमारे करंट 40 की उम्र में आने के बाद हमारे रिस्क थोड़ी बढ़ चुकी होती है, और अगर हम इंडिपेंडेंटली खुद अर्न करते हैं तो हमारी सेविंग कैसे मैक्सिमम हो सकती है, उसको हम कैसे राइट तरीके से मैक्सिमम तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं और इस उम्र में हम रिस्क कम लेना चाहेंगे बट रिटर्न तो हमें लेना ही होगा। अच्छा, जो डिसीजन होंगे वो कैसे होंगे, हमको एक्सपेंसेस के प्लान बनाने पड़ेंगे, हम कितना सेविंग कर सकते हैं वो देखना पड़ेगा। सेविंग में हमेशा ये नहीं होगा कि हम खर्चा करने के बाद क्या बचाते हैं, हमें पहले प्लान करना होगा कि हम क्या खर्चा कर सकते हैं और कितने ज़्यादा से ज़्यादा बचा सकते हैं, क्योंकि होता क्या है कि खर्चा हो जाता है बट सेविंग कम होती है। अगर हम पहले एक्सपेंसेस का प्लान बना लेंगे तो हम सेविंग ज़्यादा कर पाएंगे। अच्छा, अगर आप 50 साल की उम्र में हैं तो आपको रियलिस्टिक गोल होंगे। अच्छा, आपको एक्सपर्ट की सलाह लेनी होगी क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे एडवांटेज होंगे और आपको सही समय पर एग्जिट होगा। आप डेट को पोर्टफोलियो में रिस्क मतलब इंक्रीज कर सकते हैं और कैसे आप डेट को टैकल कर सकेंगे। दूसरा ये होगा कि आपको हमेशा तैयार रहना होगा अनएक्सेप्टेड सिनेरियो से, क्योंकि आपकी उम्र ऐसी हो चुकी होगी 50 के बाद में कि आपको कोई भी परेशानी में आपके पैसे लग सकते हैं। तो आपको मैं ये कहता हूँ कि आप 20 से लेके 20 as soon as possible investment शुरू करें दोस्तों, ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा पैसा बचा सके। दोस्तों, ये एक वीडियो थी जो मैंने आपके लिए बनाई थी। अगर ये आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ अपने चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। यही Retirement Tips होती है, इससे ज़्यादा कुछ होता नहीं है। अगर हम फॉलो करेंगे तो बहुत ही अच्छा सेविंग कर पाएंगे दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों।